नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel INFO ACADEMY पर। और आज की इस वीडियो में आप एक भर्ती के नए नोटिफिकेशन के बारे में जानेंगे। ये जो भर्ती का नया नोटिफिकेशन है ये Jawaharlal institute of post graduate medical education and research Pondicherry के द्वारा जारी किया गया है। ये medical education research institute ministry of health and family welfare government of India का इंस्टीट्यूट है और इसके तहत ग्रुप बी और सी की पदों के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट की गई हैं। इन सभी पदों के लिए भारतवर्ष के किसी भी राज्य के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको केवल और केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन ही सबमिट करनी पड़ेगी। आगे की वीडियो में आप देखेंगे कि आपने किस प्रकार से ऑनलाइन एप्लीकेशन कब कब आपने सबमिट करनी है और कितने कितने पद हैं, वह सारी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त कर पाएंगे। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित जितनी भी अपडेट्स हैं वो इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। आगे देखते हैं कि आपने जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं इस भर्ती के लिए आपने कब कब अप्लाई करना है। सबसे पहले बात करते हैं online registration of application form की, जो कि 13 दिसंबर 2021 से सुबह 11 बजे से यह शुरू हो जाएगी। और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ऑफ एप्लीकेशन की जो क्लोजिंग डेट है वो 5 जनवरी 2022 है, यानी 13 दिसंबर से लेकर 13 दिसंबर 2021 से लेकर 5 जनवरी 2022 के मध्य में आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करवा पाएंगे। और इसके बाद जो आपका कॉल लेटर है, जिसे आप हॉल टिकट के नाम दिया गया है यहाँ, वो आप 13 जनवरी 2022 को डाउनलोड कर पाएंगे। जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट आपको ब्लू लाइंस में आपको दिखाई पड़ रही होगी, W W dot J I P M E R dot E D U dot I N. इस वेबसाइट के ऊपर जाकर आप 13 जनवरी को अपना एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड कर पाएंगे। और डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो है वो ऑनलाइन मोड में ही आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। वो 23 जनवरी 2022 को नौ से सिंगल शिफ्ट में कराया जाएगा। नौ सुबह 9 बजे से लेकर 11 ए एम तक कंडक्ट करवाया जाएगा। और इस प्रकार से ये जो इम्पोर्टेंट डेट्स थी ये इस प्रकार थी। आगे देखते हैं कि कौन-कौन से पद एडवर्टाइजमेंट किए गए हैं। ये 13 दिसंबर को एडवर्टाइजमेंट जारी हुई थी और इसके तहत ग्रुप बी और ग्रुप सी के विभिन्न प्रकार के पोस्टों के लिए आवेदन मांगे गए हैं ऑनलाइन। सबसे पहला पद है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट। इसके 12 पद हैं, जिसमें जनरल श्रेणी के लिए 2 हैं, ओबीसी के लिए 2, एससी के लिए 1 और एसटी के लिए 7 वैकेंसी हैं। कुल मिलाकर मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के लिए 12 पद विज्ञापित किए गए हैं। इसके बाद है जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट। ये एलडीसी की पोस्ट है। एलडीसी की पोस्ट का नाम बदलकर आजकल सेंट्रल गवर्नमेंट के महकमों में जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट कर दिया गया है, तो ये एलडीसी की पोस्ट है। कुल 8 पद हैं। 8 पदों में जनरल श्रेणी के लिए 4 हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 2 और एससी के लिए 2 पद हैं। कुल मिलाकर 8 पद हैं और ग्रुप बी और सी के मिलाकर कुल 20 पदों के लिए ये आवेदन जारी किया गया है। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको जो ब्लू लाइंस में आपको एक वेबसाइट दिखाई पड़ रही होगी W W dot J I P M E R dot E D U dot I N. इस वेबसाइट के ऊपर जाकर ही अपने ऑनलाइन अप्लाई अप्लाई करना है। और ग्रुप बी की जो पोस्ट है M L T medical laboratory technologist, इसके लिए जो ज़रूरी योग्यता है bachelor degree in medical laboratory science with two year relevant experience. और पे लेवल जो सिक्स की वैकेंसी है, इनिशियल जो आपकी बे बेसिक पे रहेगी वो पैंतीस हज़ार चार सौ प्लस यूजुअल अलाउंसेज आपको सेवन्थ पे कमीशन के अनुसार आपको मिलेंगे। और अठारह से तीस वर्ष के बीच के जो कैंडिडेट हैं वो मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजिस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद है ग्रुप सी की पोस्ट जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट की। इसके लिए जो ज़रूरी योग्यता है आपको वीडियो स्क्रीन पर भी आपको दिखाई पड़ रही होगी, बारहवीं कक्षा किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से या यूनिवर्सिटी से आपने पास कर रखी होनी चाहिए। और इसके अलावा पैंतीस शब्द प्रति मिनट इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड और तीस शब्द प्रति मिनट हिंदी में टाइपिंग स्पीड, ये कंप्यूटर पर आपको टाइपिंग का एक स्पीड देना, टेस्ट देना पड़ेगा, स्पीड टेस्ट। ये आपका स्किल टेस्ट होगा और बारहवीं कक्षा के साथ आपको टाइपिंग आनी अति आवश्यक है, तभी आप जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पे लेवल टू की वैकेंसी है, उन्नीस हज़ार नौ सौ इनिशियल आपका बेसिक पे रहेगा सेवन्थ पे कमीशन के अनुसार। अठारह से तीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। और जो अंतिम तारीख है वो पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस है। पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस को ही आपकी एज की गणना और जो ऊपरी आयु सीमा की और कम से कम आयु सीमा की और क्वालिफिकेशन की गणना जो है वो पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस यानी क्लोजिंग डेट को की जाएगी। जो candidate S C S T O B C से संबंध रखते हैं उन्हें ऊपरी आयु सीमा में भारत सरकार के नियमों के मुताबिक आपको छूट मिलेगी, जैसा एज रिलैक्सेशन इस एडवर्टाइजमेंट में भी बताया गया है, जो कि आपको वीडियो स्क्रीन पर भी अब आपको दिखाई पड़ रहा होगा। इसके अलावा इस जो अप्लाई करने की जो टर्म एंड कंडीशन है वो भी इस एडवर्टाइजमेंट में दी गई हैं। ओबीसी के लिए, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन इत्यादि के लिए किस प्रकार से आपने सर्टिफिकेट या एससी के लिए सर्टिफिकेट आपने किस प्रकार से लगाने हैं, वो सारी जानकारी इस एडवर्टाइजमेंट में दी गई है। एक बार ऑनलाइन अप्लाई करने से पहले आप इस एडवर्टाइजमेंट से गो थ्रू हो जाएं ताकि आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना आए। आगे बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की, कि आपको इन सभी पदों को अप्लाई करने के लिए एप्लीकेशन फ़ीस कितनी देनी पड़ेगी। एप्लीकेशन फ़ीस भी आप केवल ऑनलाइन ही जमा करवा पाएंगे, net banking, credit card, debit card के माध्यम से। इसके अलावा कोई और अन्य माध्यम नहीं है। जो जनरल श्रेणी के कैंडिडेट हैं और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के कैंडिडेट हैं उन्हें पंद्रह सौ रुपये प्रति एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में आपको देने पड़ेंगे और प्लस ट्रांजैक्शन चार्जेस भी एप्लीकेबल होंगे। ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं उन्हें भी पंद्रह सौ रुपये प्रति एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में आपको देने पड़ेंगे, पंद्रह सौ प्लस बैंक के जो चार्जेस हैं वो देने पड़ेंगे। एस सी एस टी के जो कैंडिडेट हैं उन्हें बारह सौ रुपये प्रति एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में आपको देने पड़ेंगे। जो कैंडिडेट हैंडीकैप श्रेणी के हैं उन्हें किसी भी प्रकार की कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है। इस प्रकार इन इन इंस्ट्रक्शंस को पढ़ते हुए आप अपना आवेदन जो ग्रुप बी और ग्रुप सी के पद एडवर्टाइजमेंट किए गए हैं J P I R Jawaharlal Institute of Post Graduate Medical Education Research Pondicherry के द्वारा, उसके लिए आप ऑनलाइन अपना एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। इस प्रकार के नए नए जॉब नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करते रहें ताकि आपको भर्तियों से संबंधित हर छोटी बड़ी अपडेट इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। धन्यवाद।